नमस्कार, आप देख रहे हैं, पोस्टल दोस्ट, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा पोस्ट ओपिस के सेविंग एकाउंट में ब्याज की कैल्कुलेशन कैसे होती है? किस परकार से आपकी जमाराशी पर आपको ब्याज मिलता है? इस वीडियो में Post Office के Interest के क्या क्या नियम है Interest की Calculation कैसे होती है उसके बाद में हम बात करेंगे IBB क्या होता है और एक Example के द्वारा मैं आपको Interest Calculate करना भी बताऊंगा और सबसे अंत में आपको Interest Calculator जो कि एक Excel Seat में है आपको बताऊंगा कि कहां से वो डाउनलोड होगा और कैसे आप उसको अपने लिए काम में ले सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं Interest Rules Post Office के बचित खाते के लिए ब्याज के क्या क्या नियम है Post Office के बचित खाते के अंदर ब्याज हर साल 31 मार्च को कैलकुलेट किया जाता है और आपके खाते के अंदर उसकी Entry भी कर दी जाती है Interest कैलकुलेट करने के लिए IBB हर महिने ली जाती है महिने की 10 तारिक से लेकर लश्ट तारिक तक आपका Balance यदी 500 से नीचे चला जाता है तो उस महिने की IBB जीरो मानी जाती है उस एमाउंट को ब्याज के लिए कैलकुलेट नहीं किया जाता है अब बात करते हैं What is IBB IBB का फुल फॉरम होता है Interest Bearing Balance यानि की आपके खाते के अंदर परति एक महिने की 10 तारिक से लेकर अंतीम तारिक तक जो भी सबसे कम बैलेंस होता है उसको IBB बोलता है यदि आप एकाउंट को कभी भी बीच में क्लोज करवाता है तो भी आपको IBB कैलकुलेट करके एकाउंट बंद करवाने के महिने को छोड़ कर उसके पहले के महिने तक आपको ब्याज मिल जाता है अब बात करते हैं कि कैलकुलेशन कैसे होती है पोस्ट ओपी सिविंग एकाउंट के अंदर ब्याज की कैलकुलेशन मैनूल नहीं की जाती है बलकि यह सिस्टम के दवारा आटोमेटिक हो जाती है तो यहाँ पे किसी परकार का कोई मैनूल कैलकुलेशन नहीं होता है फिर भी कैलकुलेशन करने का फॉर्मूला इस परकार से होता है कि अप्रेल से लेके मार्च तक का जितना भी आईवीबी होता है उनके टोटल को रेट ओप इंटरस से मल्टिप्लाई किया जाता है और उसको बारास से डिवाइट कर दिया जाता है अब एक एक एक्जामपल से समझ लेते हैं कि कितना भी आज आपको कैल्कुलेट होगा यदि आपका अप्रेल का अंदर आईवीबी 1000 रुपय था फिर मही में आपका आईवीबी 2000 था उन सब की टोटल आईवीबी होती है 18,700 रुपय तो यहाँ पे जो आईवीबी हो रहा है वो 18,700 है और रेट ओप इंटरस यदि 4% है तो उसके हिसाब से आपका इंटरस यहाँ पे बनेगा 62 रुपय, 33 पैसे लेकिन 50 पैसे से कम होने पर आपके खाते में इंटरस के वल 62 रुपय ही जमा होगा अब बात करते हैं कि आप अपना इंटरस कैसे कल्कुलेट कर सकते हैं इसके लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर एक Google Drive का लिंक मिल जाएगा जहां से आप इस Excel कल्कुलेटर को डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पे आपको परतियक महिने का IB भी एंटर करना है तो वहाँ पर टोटल आटोमेटिक हो जाएगा और आपका IB भी आटोमेटिक आपको सो कर देगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो आसा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ मैं सेर करें नमस्कार